आज हम पढ़ेंगे कक्षा दस Hindi CourseB की पाठ्यपुस्तक स्पर्श भाग दो से पाठ Tatara Vamiro Katha के प्रश्नोत्तर। इस पाठ से संबंधित नोट्स आप मेरी पुस्तक समाधान से प्राप्त कर सकते हैं तथा मेरी वेबसाइट www.madhukalash.in से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं Tatara Vamiro Katha पाठ के प्रश्नोत्तर। प्रश्न एक, ततारा की तलवार के बारे में लोगों का क्या मत था? ततारा की तलवार के बारे में लोगों का यह मत था कि ततारा की तलवार लकड़ी की थी। लोगों का मत मतलब लोगों का क्या मानना था, लोग क्या सोचते थे। लोग सोचते थे कि ततारा की तलवार लकड़ी की थी, उसमें दैवीय शक्ति थी और हर समय ततारा की कमर पर बंधी रहती थी। वह इसका प्रयोग सबके सामने नहीं करता था। ततारा के साहसिक कारनामों के चर्चे चारों तरफ थे। वास्तव में ततारा की तलवार एक विलक्षण रहस्य थी। प्रश्न दो, वामीरो ने ततारा को बेरुखी से क्या जवाब दिया? वामीरो ने ततारा को बेरुखी से यह जवाब दिया कि पहले वह बताए कि वह कौन है जो इस तरह प्रश्न पूछ रहा है, क्योंकि वह अपने गांव के युवक के अलावा किसी से भी बात नहीं करती। प्रश्न चार, Tatara Vamiro की त्यागमयी मृत्यु से निकोबार में क्या परिवर्तन आया? Tatara Vamiro की त्यागमयी मृत्यु से निकोबार में सुखद परिवर्तन आया। Tatara Vamiro के गांव वालों में पहले आपसी संबंध नहीं थे। वे विवाह तो दूर, वे आपस में बात भी नहीं करते थे। परंतु Tatara Vamiro की त्यागमयी मृत्यु के बाद दोनों के गांव में मधुर वैवाहिक संबंध बनने लगे। प्रश्न पाँच, निकोबार के लोग ततारा को क्यों पसंद करते थे? निकोबार के लोग ततारा को उसके आत्मीय स्वभाव के कारण पसंद करते थे और उससे बेहद प्रेम करते थे। ततारा नेक, ईमानदार और साहसी था। सदैव दूसरों की सहायता के लिए तत्पर रहता था। गांव वालों की ही नहीं अपितु समूचे द्वीप वासियों की सेवा करना अपना परम कर्तव्य समझता था। उसके इस त्याग की वजह से वह चर्चित था। सभी उसे पसंद करते थे। वक्त मुसीबत में जो भी उसे स्मरण करता वह भागा भागा उसकी मदद के लिए पहुंच जाता था। प्रश्न छः, निकोबार द्वीप समूह के विभक्त होने के बारे में निकोबारियों का क्या विश्वास है? निकोबार द्वीप समूह के विभक्त होने के बारे में निकोबारियों का यह विश्वास है कि पहले अंडमान निकोबार दोनों एक ही द्वीप थे। इनके दो होने के पीछे Tatara Vamiro की लोक कथा प्रचलित है। Tatara Vamiro दोनों प्रेम करते थे, दोनों एक गांव के नहीं थे, इसलिए रीति के अनुसार विवाह नहीं हो सकता था। रूढ़ियों में जकड़े होने के कारण वह कुछ कर भी नहीं सकते थे।
एक अवसर पर वामीरो की मां तथा गांव वालों द्वारा अपमानित होने पर ततारा को अत्यधिक क्रोध आया और उसने क्रोध में अपनी तलवार धरती में गाड़ दी। उसे खींचते खींचते वह दूर तक चला गया। इससे ज़मीन दो भागों में बंट गई और ये दो भाग हैं निकोबार और अंडमान। प्रश्न सात, ततारा खूब परिश्रम करने के बाद कहाँ गया? वहाँ के प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। ततारा दिन भर खूब परिश्रम करने के बाद समुद्र के किनारे टहलने निकल गया। समुद्र से ठंडी हवाएं आ रही थीं। पक्षियों की चहचहाट धीरे धीरे कम हो रही थी। डूबते सूरज की किरणें समुद्र के पानी पर पड़कर रंग बिरंगी रोशनी छोड़ रही थी। बीच बीच में समुद्र की लहरों का संगीत भी सुनाई दे रहा था, मानो कोई गीत गा रहा हो। पूरा वातावरण बहुत मोहक लग रहा था। प्रश्न आठ, वामीरो से मिलने के बाद ततारा के जीवन में क्या परिवर्तन आया? वामीरो से मिलने के बाद ततारा बहुत बेचैन रहने लगा। वह अपनी सुध-बुध खो बैठा। वह शाम की प्रतीक्षा करता जब वह वामीरो से मिल सके। ततारा के लिए मानो पूरे जीवन की अकेली प्रतीक्षा थी। उसके गंभीर और शांत जीवन में ऐसा पहली बार हुआ था। वह अचंभित था, साथ ही रोमांचित भी। वह दिन ढलने से पहले ही लपाती की समुद्री चट्टान पर पहुंच जाता। उसे एक एक पल पहाड़ जैसा लगता था। उसे वामीरो के ना आने की आशंका होने लगती थी। लपाती के रास्ते पर वामीरो को देखने के लिए नजरें दौड़ाता। जैसे ही वामीरो आती, उसे देखते ही वह शब्दहीन हो एकटक देखने लगता। प्रश्न नौ, प्राचीन काल में मनोरंजन और शक्ति प्रदर्शन के लिए किस प्रकार के आयोजन किए जाते थे? प्राचीन काल में मनोरंजन और शक्ति प्रदर्शन के लिए अनेक प्रकार के आयोजन किए जाते थे। पुष्ट पशुओं के शक्ति प्रदर्शन किए जाते थे। सांडों, तीतर, बटेर की लड़ाई, पतंगबाजी, पहलवानों की कुश्ती, तलवारबाजी जैसे शक्ति प्रदर्शन के कार्यक्रम होते थे। इसके अतिरिक्त पशुओं से युवकों की शक्ति प्रतियोगिता भी होती थी। पैठें लगती थीं जिसमें विशिष्ट सामग्रियां बिकती थीं। खाने पीने की दुकानें, जानवरों की नुमाइश आदि अनेक प्रकार के मनोरंजक कार्यक्रमों के आयोजन होते थे। प्रश्न दस, रूढ़ियां जब बंधन बन बोझ बनने लगें तब उनका टूट जाना ही अच्छा है, क्यों? स्पष्ट कीजिए। रूढ़ियां जब बंधन बन बोझ बनने लगें तब उनका टूट जाना ही अच्छा है, क्योंकि रूढ़ियां और बंधन समाज को अनुशासित करने के लिए बनते हैं, परंतु इन्हीं के द्वारा मनुष्य की भावना आहत होने लगे, बंधन बनने लगे और बोझ बनने लगे तो उनका टूट जाना ही अच्छा होता है। परंपराएं जो सदियों से चली आ रही हैं, परंपराएं अर्थात रीति रिवाज, रूढ़ियां परंपराएं ही हैं। परंपराओं और रीति रिवाजों को ही रूढ़ियां कहा जाता है। परंपराएं जो सदियों से चली आ रही हैं वे बदलते समय की आवश्यकता अनुसार प्रासंगिक नहीं रह जाती, उनसे फ़ायदा कम, हानि अधिक होने लगती है। ऐसे रीति रिवाज जो सदियों से चले आ रहे हैं वे रूढ़ियाँ कहलाते हैं। ऐसी रूढ़ियों को अगर आवश्यकता अनुसार समय के अनुसार नहीं बदला जाए तो उनसे हानियाँ होनी शुरू हो जाती हैं। ऐसे में ये परंपराएं रूढ़ियाँ बनकर समाज के लिए बंधन सिद्ध होती हैं और ये परंपराएं रूढ़ियाँ जो सदियों से चली आ रही हैं, अगर उन्हें नहीं बदला जाए तो वे समाज के लिए बंधन बन जाती हैं। तो इस प्रकार की रूढ़ियों का टूट जाना ही अच्छा है। इसका कारण यह है कि परंपराएं मानव विकास के लिए बनाई और निभाई जाती हैं। इस तरह की रूढ़ियाँ अगर भला करने की जगह नुकसान करें तो उनका टूट जाना ही समाज के लिए बेहतर है। प्रश्न ग्यारह, जब कोई राह न सूझी तो क्रोध का शमन करने के लिए उसमें शक्ति भर उसे धरती में घोंप दिया और ताकत से उसे खींचने लगा। आशय स्पष्ट कीजिए। प्रस्तुत पंक्ति का आशय यह है कि ततारा वामीरो को इस बात का एहसास हो चुका था कि उनका विवाह नहीं हो सकता, फिर भी वे मिलते रहे। एक बार पशु पर्व में वामीरो ततारा से मिलकर रोने लगी। इस पर उसकी माँ ने क्रोध किया और ततारा को अपमानित किया। अपमान और दुख से उपजा क्रोध ततारा से सहा न गया। अपने गुस्से को शांत करने के लिए वह अपनी तलवार को जमीन में गाड़कर खींचता चला गया। इससे धरती में दरार पड़ गई और द्वीप समूह दो भागों में बंट गया। इस तरह ततारा ने धरती को चीरकर अपना क्रोध शांत किया। प्रश्न बारह, बस आस की एक किरण थी जो समुद्र की देह पर डूबती किरणों की तरह कभी भी डूब सकती थी। आशय स्पष्ट कीजिए। प्रस्तुत पंक्ति का आशय यह है कि ततारा ने वामीरो से मिलने के लिए कहा और वह शाम के समय उसकी प्रतीक्षा भी कर रहा था। जैसे जैसे सूरज डूब रहा था उसे वामीरो के न आने की आशंका हो रही थी। जिस प्रकार सूर्य की किरणें समुद्र की लहरों में कभी दिखती तो कभी छिप जाती थी, उसी तरह ततारा के मन में भी उम्मीद बनती और डूबने लगती थी।
मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Madhu Kalash चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।